हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माइचानल लेकतासिंग डॉट कॉम फ्रेंड्स आज मैं आपको सहजन यह सहजन है इसका मैं अचार बनाना बतारूंगे इसी सहजन को आप मुंगा या ड्रम स्टिक भी कहते हैं यह एक तरह की फली होती है इसमें आयरान कैल्सियम प्रोटी प्रेंड्स चलिए बनाते हैं सहजन का अचार सहजन की फली का अचार बनाने के लिए यह मुझे पचफोरन चाहिए इसमें देखिए मेथी है जीरा है सौफ है कलोजी है और राइ यह देखिए पीली वाली राइ इसको मैंने दरदरा पीस लिया है यह हल्दी पाड़र है य यह सौफ है सौफ का पाड़र है यह नमक है यह तेल है और यह सिरका है वाइट विनेगर और यह लाल मेर्च है चलिए बनाते हैं राम स्टिक काचर यह देखिए मैंने गैस आन कर दिया है कढ़ाई रख दिया है और यह सैजन की फली को छोटा-छोटा काट लिया है आप चाहिए आपको अगर चाहिए तो पानी में बाल के और आप इसको सुखा के तो भी आप रख सकते हैं मैंने इसको सिर्फ धो के कट करके एक गंटा के लि यह देखिए मेरे तेल में से दुवा निकल रहा है मैं गैस आफ कर दूँगी और गैस आफ करके अब यह जो पच पोर आयन है मैं इसको डालूंग और तेल फंडा करके फिर यह सब शीमा मिलाओं घिर्भी अ कि यह देखिए मेरे अब तेल अब ठंडा हो चुका है अब मैं पौत जच्फ नमक सब्सक्राइब करणा और व्हुमें यहांक mêmes लाल में पार्डर पार्डर मां आम ये ओ lady में 9 झांद में में फिखा ता terroristolate और ओ आर ये Latin चम्मच ग्रिया के दलब है लिट से इसको जांक ही ऊज़के सारे अच्छे से भाइभी को एक पार चीक गार कर चार्याक है और यह जो सैजन की फली है the drum stick मैं इसको इस को इस तरह के कांश के बावल में भर लूबार और चार दिन के बाद यह मैं दूभ के लिए रेड़ी हो जाएगा देखिए अ कि कि यह देखिए मेरा हो मेंρώ मीरा कि में ट्रम स्टिक ईजार त्यार हो गया है लगाता चार दिन इसे धूप में रखने के बाद ये खाने के लिए एकदम रेडी हो जाएगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए थैंक यू फ्रेंड्स